IGL MGL share को।
सर नज़र है हमारी IGL पर और बड़ा बड़ा ब्रेकडाउन आया है। हमने इसकी सुबह रीज़न भी बात कर ली थी। कोविड के समय जो फॉल आई थी 13 मार्च 2020 के बाद की सबसे बड़ी इंट्राडे फॉल आपको IGL पर आती हुई दिख रही है। एक ही दिन में 12 परसेंट का लॉस इस काउंटर पर हो गया है और अब 400 के स्तर पर आपको आते हुए दिख रहा है। डेज लो पर ट्रेड कर रहा है। एक बार जरा इस पर हिमांशु गुप्ता साहब की राय ली जाए। हिमांशु जी, सुबह से ही निचले लेवल्स आ रहे हैं, क्या 400 का लेवल होल्ड करेगा IGL या ये भी फिर खतरे में आ सकता है sir?
Good afternoon to you Deep. <clears throat> Deep देखिए, जिस तरह की गिरावट स्टॉक में आज देखने को मिल रही है, वर्टिकल डिक्लाइन है, तो मुझे लगता है शॉर्ट टर्म में ये प्रेशर एक्सटेंड होता हुआ नजर आ सकता है। और एक इंपॉर्टेंट नेक्स्ट जो सपोर्ट जोन है वो लगभग तीन सौ पचासी रुपए के आसपास है, यानी तीन सौ पचासी, तीन सौ अस्सी रुपए तक के सपोर्ट्स तक ये डिक्लाइन मुझे लगता है कि एक्सटेंड होती हुई नजर आ सकती है। तो फिलहाल खरीदारी से बचें, मुझे लगता है, और यहाँ पर पंद्रह से बीस रुपए की गिरावट आने वाले दिनों में देखने को मिल सकती है।
हम्म तो ये है आपके लिए IGL. एक बार एमजीएल इस पर भी बात कर ली जाए क्योंकि ये भी आपको प्रेशर में आते हुए दिख रहा है। विश्वेश जी, एक बार जरा एमजीएल का भी चार्ट देख लेंगे सर, जरा बताएं। यहाँ पर भी आठ परसेंट की गिरावट है, हालांकि रिपोर्ट मोर IGL सेंट्रिक थी और ईवी पॉलिसी दिल्ली के लिए है, but rub off concerns MGL पर भी आ रहे हैं।
मेरे हिसाब से दीपांशु ये जो गिरावट है ये बढ़नी चाहिए because stock जिस हिसाब से पार्टिसिपेट किया है IGL MGL दोनों, ये uh, जो मूव है ये सम सॉर्ट ऑफ आप ऐसा कह सकते हो कि पुल बैक वाला मूव है। और एमजीएल का जो अगला सपोर्ट है ये 960 के आसपास है। इनफैक्ट ये वीक का जो क्लोज है वो लास्ट तीन वीक के प्राइजेस को ऑलरेडी इंगल्फ कर चुका है। तो यहाँ पे समझने वाली बात ये होगी कि uh, आने वाले वीक में फॉलोअप सेलिंग आती है कि नहीं आती है, because immediate support तो मुझे 950 के आसपास दिखता है और मुझे लगता है आने वाले एक वीक में हम वहां तक जाते देख सकते हैं 970, 950। But MGL relative to IGL better रहेगा अराउंड those support level. जैसे हिमांशु जी ने कहा, मुझे लगता है एमजीएल सपोर्ट के पास शायद रिकंसिडर कर सकते हैं, बट IGL का स्ट्रक्चर तो डेफिनेटली ज़्यादा वीक है।
लगाएं, एमजीएल को सपोर्ट के पास खरीदे, ये राय विश्वेश जी की।